नमस्कार, आप देख रहे हैं ABC INDIA, मैं Amit Bhobhia. दोस्तों, आज हम बात करेंगे mosambi ki kheti के बारे में। जैसे जैसे कोरोना आया, टाइफाइड आया, मलेरिया आया, तो रसदार फलों की मांग बढ़ गई। जैसे आपने देखा होगा kiwi, dragon fruit, pineapple, strawberry, इन फलों के बारे में अपने बुजुर्गों से पूछिएगा, उन्होंने सोचा नहीं होगा कि एक साधारण से गांव के बाजार में कीवी मिलती होगी। उन्होंने कभी सोचा नहीं होगा कि ग्रामीण घर के अंदर ड्रैगन फ्रूट भी आ जाएगा। लेकिन जैसे जैसे ये बीमारियां हमारी जिंदगी में प्रवेश की, वैसे वैसे ये चीजें हमारे घरों तक पहुंच गई। तो मौसम्बी भी ऐसा ही फल है। कोरोना ने मौसम्बी के किसानों को फायदा पहुंचाया है और कोरोना है, टाइफाइड है, मलेरिया है, ये सदा हमारे साथ चलते रहेंगे आने वाले 20, 25, 30 साल तक। और ऐसे में किसान भाइयों के पास अच्छा मौका है अच्छा मुनाफा कमाने का, क्योंकि मौसम्बी जो है इसकी मांग कोरोना काल के बाद बढ़ती जा रही है और बहुत अच्छा रेट इसका मिल रहा है। तो आपको बता दूं दोस्तों, इसके बारे में हमसे पूछा था विकास जी ने, तो आप लोग भी मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो करके किसी भी खेती के बारे में वहां पर पूछ सकते हैं। और उसी के साथ चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिए, बेल आइकन को दबा लीजिए और शुरू करते हैं मौसम्बी के बारे में ज्ञान देने वाली ये वीडियो। तो दोस्तों, सबसे पहले आपको बता दें कि मौसम्बी लगाने के दो वक्त हैं, एक फरवरी मार्च और दूसरा जुलाई अगस्त। आपके एरिया में अगर पानी की मात्रा अच्छी है तो आप इसे फरवरी और मार्च में लगा सकते हैं, वरना आप इसे जुलाई और अगस्त में लगाइए। इसके बारे में एक बात बता दूं, पूरे भारत के लगभग हर कोने पर यह हो सकता है, शर्त यह है कि उस कोने पर धूप भी आनी चाहिए, ठंड भी होनी चाहिए, गर्मी भी होनी चाहिए। जहां पर पानी की व्यवस्था बहुत ज्यादा है या जहां पर ज्यादा बारिश होती है वहां पर आप इसे बेड बनाकर लगा सकते हैं। और जहां पर कम पानी है, राजस्थान का सीकर है, जैसलमेर है, वहां पर कम पानी है, वहां पर अगर कोई किसान लगाना चाहे तो आप इसे टपका सिंचाई विधि से साधारण मैदान पर लगा सकते हैं। थोड़ी फूस की मल्चिंग आपको करनी पड़ेगी ताकि नमी बनी रहे। अब रही बात कि लगाते वक्त किन बातों का ध्यान रखना है, तो लगाने का तरीका यह है कि आपको मौसम्मी जो है इसे 15 बाई 15 फीट के हिसाब से लगाना है। मौसम्बी जो है इसको लगाते वक्त खड्डे के अंदर सड़ी गली गोबर की खाद, जो मिट्टी खोदेंगे वो मिट्टी, नीम खली पाउडर, ये मिलाकर डाल देना है और इसके बाद में इसे लगा देना है और लगाने के बाद इसे टपका सिंचाई विधि से पानी देना है। आप लोग 15 बाई 15 के हिसाब से लगाएंगे तो आपके एक एकड़ के अंदर एक सौ चौरानवे पौधे लग जाएंगे।
और फल देने की बात जो है वो ऐसी है कि जो ये मौसमी है ये फल तीसरे साल से देना शुरू कर देती है, लेकिन जब तीसरे साल ये फल देती है उस वक्त इसके ऊपर जो फल है वो लगभग आप ये समझ लीजिए 10, 15, 20 किलो ही आता है एक बार का। और जब ये 5-6 साल का हो जाता है तब 50 किलो से लेकर 100 किलो के बीच में फल आना शुरू हो जाता है। बहुत से ऐसे बाग हैं जहां पर 100 किलो आता है, लेकिन अगर अच्छी केयर नहीं हो पाती तो कम से कम 50 किलो प्रति पौधे के फल आ ही जाता है। अब रही बात कि साल में कितने बार फल आता है, तो साल में 2 बार इसके ऊपर फल आता है। इसके अंदर सितंबर के महीने में और दूसरा फरवरी के महीने में। कई इलाके ऐसे हैं जैसे उत्तरी भारत है, यहां पर 2 बार फल लेने में थोड़ी परेशानी होती है, लेकिन आजकल जो बीज आए हैं या जो पौधे आए हैं वो ऐसे हैं कि उन पर 2 बार साल में फल आ ही जाता है। अब इससे क्या होता है, मार्केट के अंदर आप लंबे टाइम तक बने रहते हैं, यानी सितंबर से लेकर मार्च और अगस्त तक आप मार्केट के अंदर सर्वाइव करते हैं। अब रही बात कि इसकी कटिंग की क्या विधि होती है, तो आप लोगों को मैं बता दूं कि इसकी कटिंग की विधि किसी भी पौधे की क्या होनी चाहिए वो मैंने एक ऐसे थंबनेल वाली वीडियो है उसके अंदर प्रॉपर डायग्राम बनाकर समझाया है। तो उस जो मेथड इसके अंदर वीडियो के अंदर बताया गया है अंतिम मेथड होगा, उस मेथड से आपको इस पौधे की कटिंग करनी है। वो वीडियो देख लीजिएगा, आई कार्ड में भी लिंक है और इस वीडियो के एंड में भी दे देता हूं। और अब रही बात कि प्रोडक्शन कितनी हो जाती है, कमाई कितनी हो जाती है, तो कमाई से पहले आती है बीमारी की बात। तो बीमारी इसके अंदर ज्यादातर 2-3 प्रकार की बीमारियां होती हैं। एक, जब मौसम बदलेगा, ठंड से गर्मी की ओर बढ़ेंगे, गर्मी से ठंड की ओर बढ़ेंगे, तब इसके जो नए पत्ते हैं, ऊपर के जो पत्ते हैं वो पीले होने लग जाते हैं। उस वक्त आपको मार्केट में जो भी डॉक्टर हैं उनसे बातचीत करके इसके ऊपर स्प्रे करना है और कोशिश करें कि अगर ऑर्गेनिक तरीके से इसका इलाज होता हो तो कीजिएगा। दूसरा, दोनों बार फल कटाई के बाद, फल हार्वेस्ट करने के बाद आपको इसके अंदर खाद डालनी है। तीसरी चीज, इसके अंदर अगर पानी रुकने लग जाए तो आप ये समझ लीजिए कि इसके अंदर फंगस लग सकती है। इसके लिए आप थोड़ा सा संभल कर पानी लगाएं, यानी कि टपका सिंचाई विधि से अगर आप सीकर के अंदर या राजस्थान के किसी गर्म इलाके के अंदर गर्मी के अंदर पानी दे रहे हैं तो भी आप 3 दिन के अंदर एक बार पानी दें और 1 घंटे के लिए ड्रिप चलाकर छोड़ दें और ज़्यादा पानी इसको ना दें, ज़्यादा पानी की इसको आवश्यकता भी नहीं होती। अब रही बात कि इसको पौधा कहाँ से लें, तो पौधा लेने का सिंपल सा मेथड है, आप लोग जो भी एजेंसी सर्टिफाइड है उसी से पौधा लें और ग्राफ्टेड पौधा लें, दूसरा पौधा आप ना लें। अगर कोई भी व्यक्ति मेरे विचार से अगर पूरे भारत में कहीं भी देखना चाहता है तो सबसे उत्तम एरिया जो है वो या तो नागपुर का है या फिर गंगानगर और हनुमानगढ़ राजस्थान के 2 जिले हैं, ये एरिया है। यहाँ पर सर्टिफाइड नर्सरी से आप इसका पौधा लीजिए।
अब रही बात कमाई की, तो जैसा मैंने आपको बताया कि एक पौधे के ऊपर लगभग कम से कम 50 किलो फल एक बार आ जाता है। साल में दो बार फल आएगा, यानी 100 किलो फल एक पौधे पर आ जाएगा। जब 100 किलो फल आएगा और वो फल मार्केट के अंदर बिकेगा पचास रुपए किलो, होलसेल का भाव बता रहा हूं। आज अगर आप फार्मिंग करना शुरू करेंगे तो आज से पांच साल बाद कितना रेट होगा वो आप खुद सोच लीजिए। अब रही बात कि भाई पचास रुपए भी अगर मिनिमम बिकता है तो एक सौ चौरानवे पौधे जो हैं उनका फल लगभग कितना हो जाएगा, आठ नौ लाख के करीब हो जाएगा। वो चीज़ आप खुद देख लीजिए। अब एक एडवाइस और है मेरी कि भारत में एक centre for citrus research institute है नागपुर के अंदर, आप वहां पर जरूर जाइएगा और वहां के वैज्ञानिकों से बात कीजिएगा, अपनी मिट्टी की जांच वहां पर करवाइएगा और उसके बाद में ही इसका बाग लगवाइएगा। भारत सरकार के जो इंस्टीट्यूट हैं वहां के जो वैज्ञानिक हैं उनसे मिलिए, वो आपको मिलने का टाइम भी देंगे। लेकिन हाँ, एक बार आप फ़ोन करके पूछ लीजिएगा। सरकारी संस्थान है, यहाँ पर मिलकर अगर आप इसकी खेती करते हैं तो आपको ज़्यादा मुनाफा होगा। खैर दोस्तों, अगर इसके अलावा कोई भी सवाल हो कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछिएगा। और हाँ, इस फसल को ज़्यादा से ज़्यादा प्रयास कीजिएगा ऑर्गेनिक तरीके से करने का, क्योंकि जितना मौसम्बी के अंदर आप ऑर्गेनिक तरीके से करेंगे, कीनू के अंदर जितना ऑर्गेनिक तरीके से करते हैं, संतरे के अंदर जितना ऑर्गेनिक तरीके से करते हैं, उतना ही ये पौधे जो हैं अच्छा फल देते हैं और ज़्यादा फल देते हैं। और इसी के साथ खरपतवार को नष्ट करते रहिएगा। खैर दोस्तों, ये वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए और देखते रहिए ABC INDIA.